Hello guys, welcome again to our YouTube channel Jupiter Classes. So guys, previous video में हमने MCQs किए थे Physics chemistry के, तो आज का जो वीडियो रहने वाला है वो भी MCQs पे ही रहेगा Physics chemistry के। तो पिछली वीडियो में काफ़ी अच्छा रिस्पांस रहा आप लोगों की तरफ से। तो मुझे कुछ कमेंट बॉक्स में फ्रेंड्स ने कमेंट किए थे कि आ, सर जो है आप डिटेल में नहीं बताइएगा, जस्ट आप ऑब्जेक्टिव पे फोकस कीजिएगा। तो देखिए गाइज़, यहाँ पे इवन दो क्वेश्चन आपके पास 25 हैं, बट इनमें कंसेप्ट्स आपके पास 100 अबो चले जाते हैं। तो आप कंसेप्ट पे फोकस किया जाएगा क्योंकि आपको डायरेक्टली एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपके पूछे नहीं जाएंगे। जैसे यहाँ पे आपके पास एक क्वेश्चन दिया हो, यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर पूछा गया। देखिए आपके पास गाइस चार ऑप्शन है, हो सकता है वो इसका भी पूछ सकते हैं, इसका भी पूछ सकते हैं, इसका भी पूछ सकते हैं, इसका भी पूछ सकते हैं। ये सर्टेन नहीं है कि आपको सिर्फ यही क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो ऑप्शन में आप सबको पढ़ के जाइएगा ताकि आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हों। और यहाँ पे जो हैं कुछ आर्ट्स बैकग्राउंड के भी हैं, थोड़ा उनके लिए भी मुझे ब्रीफली एक्सप्लेन करना पड़ता है। चलो जिनका मेडिकल बैकग्राउंड है वो समझ जाते होंगे जल्दी, लेकिन कुछ आर्ट्स बैकग्राउंड के भी हैं उनको भी साथ में लेकर चलना पड़ता है। तो देखिए गाइस, पहला क्वेश्चन अब आपके सामने, an instrument use to measure atmospheric pressure is. तो देखिए गाइस, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए हमारे पास कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है। तो देखिए यहाँ पे गाइस पहला ऑप्शन आपके पास एमीटर है। तो देखिए एमीटर जो है ये हमारे पास एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, एक ऐसी डिवाइस होती है जो हमारे पास करंट को मेजर करती है। उसके बाद गाइस मैनोमीटर। तो देखिए मैनोमीटर भी हमारे पास एक डिवाइस है जो हमारे पास किसको मेजर करती है, प्रेशर को मेजर करती है। ठीक है गाइस, बट हमें यहाँ पे बताया गया कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो ये मैनोमीटर आपके पास जो होता है, जो भी आपके पास एक कंटेनर होता है, सपोज करते हैं आपके पास एक सिलेंड्रिकल कंटेनर है, उसके अंदर आपके पास जो आ, गैस गैस है या फिर लिक्विड है, तो उनको मेज़र करने के लिए हमारे पास कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है, मैनोमीटर यूज़ किया जाता है। यानी कि एक कंटेनर के अंदर हमारे पास जो गैसेज का प्रेशर है वो कितना है, वो मैनोमीटर मेजर करता है। बट हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर बताना है। नेक्स्ट है गाइज आपके पास गैल्वेनोमीटर। तो देखिए गैल्वेनोमीटर जो होता है ये हमारे पास करंट को मेजर करता है, फ्लक्चुएशन ऑफ करंट को मेजर करता है। तो डिफरेंस क्या रहा यहाँ पे एमीटर और गैल्वेनोमीटर में? देखिए एमीटर जो होता है ये हमारे पास करंट के मैग्नीट्यूड को मेजर करता है, लेकिन गैल्वेनोमीटर जो होता है ये आपके पास जो है डायरेक्शन को भी मेजर करता है और आपके पास मैग्नीट्यूड को भी मेजर करता है। जैसा आपने देखा होगा इस गैल्वेनोमीटर में आपके पास एक नीडल होती है जो डिफ्लेक्ट करती रहती है। सो ये आपके पास किसका गैल्वेनोमीटर जो है ये आपके पास कौन सी डिवाइस है जो आपके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन को भी मेजर करती है इलेक्ट्रिक करंट के। लास्ट ऑप्शन है गाइज आपके पास barometer, which is the right answer. And baro का मतलब ही होता है गाइज आपके पास एटमॉस्फेयर। तो आप यहाँ से भी एक जो है सेंस लगा सकते हो कि it is the instrument which is use to measure the atmospheric pressure. So the right option is D. Next question करते हैं guys, An instrument use to measure gas pressure is, तो देखिए ऐसा कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो गैस प्रेशर को मेजर करता है। तो एमीटर हमने पढ़ लिया गाइस, मैनोमीटर इसका राइट आंसर आएगा। अभी हमने पढ़ा गाइस कि मैनोमीटर जो होता है आपके पास एक कंटेनर है, कंटेनर के अंदर आपके पास जो गैसेस मॉलिक्यूल है उनको प्रेशर को कौन मेजर करता है, मैनोमीटर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, which electromagnetic wave has the longest wavelength. तो वेवलेंथ हमने पढ़ा था गाइज पिछली वीडियो में कि it is the length between two consecutive crest and trough. Suppose करते हैं आपके पास वेव, वेव पार्टिकल है कोई, तो हमारे पास जो भी लाइट चलती है in the form of wave चलती हैं, क्रस्ट एंड ट्रफ। तो देखिए ये इसका होता है गाइज क्रस्ट और ये होता है इसका ट्रफ। तो दो कंसेक्टिव क्रस्ट और ट्रफ के बिटवीन आपके पास जो है वो आपका क्या कहलाती है, वेवलेंथ कहलाती है। देखिए ये आपके पास दो कंसेक्टिव क्रस्ट हैं, तो इनके बिटवीन जो लेंथ है वो आपके पास कौन सी लेंथ होगी गाइस, वेवलेंथ होगी। और यहाँ से यहाँ तक दो ट्रफ हैं, ये भी आपके पास क्या होगी, लेंथ होगी। या दो कंसेक्टिव क्रस्ट के बिटवीन डिस्टेंस ले लो या ट्रफ के बिटवीन डिस्टेंस ले लो, वो आपकी वेवलेंथ कहलाएगी। सो नेक्स्ट, सो यहाँ पे हमने देखना गाइस कि सबसे ज़्यादा वेवलेंथ जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में किसकी होगी। तो देखिए ये सारी आपके पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आपको ट्रांसवर्स वेव भी कह सकते हैं, और साउंड वेव्स आपके पास वो होती हैं जो आपके पास लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं। अब देखिए यहाँ पे आपके पास क्या है, गामा रेज, एक्स रेज, माइक्रोवेव्स और रेडियो वेव्स। देखिए रेडियो वेव्स आपके पास जो हैं ये सबसे लॉन्गेस्ट होती हैं। जैसे हमारे रेडियो वेव जो होती हैं इन आ, जो स्पेस में हमारे पास जाती हैं, जो हमारे पास एटमॉस्फेयर की सबसे लास्ट लेयर होती है वहाँ तक ये वेव्स जाती हैं, वहाँ से आपके पास जो है रिफ्लेक्ट होकर आती हैं। तो ये रेडियो वेव जो होती हैं इनकी वेवलेंथ भी आपके पास बहुत ज़्यादा होती है। और सबसे शॉर्टेस्ट वेवलेंथ अगर हम कहें तो वो किसकी होती है गाइज, गामा रेज की, यानी कि गामा रेज होती है इनकी वेवलेंथ सबसे शॉर्टेस्ट होती है। तो आपको पता है गाइज यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं और रेडियो वेव्स आपके पास जो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं वो आपके पास साउंड वेव्स होती हैं। तो ट्रांसवर्स वेव जो होती हैं वो अपनी डायरेक्शन के परपेंडिकुलर चलती हैं और जो आपके पास लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती हैं वो कंप्रेशन और डिप्रेशन में चलती हैं। ठीक है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Acid rain is mainly caused by emissions of dash in the atmosphere. तो देखिए जो आपके पास एसिड रेन होती है, तो एसिड रेन जो होती है हमारे एटमॉस्फेयर में किन गैसेस की एमिशन की वजह से होती है, यानी कि आपके पास जो बारिश होती है वो आपके पास एसिडिक हो जाती है, यानी कि हमारे पास कुछ एटमॉस्फेयर में ऐसी गैसेस होती हैं जो उस वाटर ड्रॉपलेट्स जो होते हैं उनके साथ रिएक्ट होकर उसको एसिड रेन बना देती हैं। तो I hope you all know the answer of this question, that is option D, sulphur dioxide and nitrogen oxide. तो देखिए गाइज अगर आप आंसर करना चाहते हो तो आप पहले आंसर इसमें इसका कर सकते हो। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो आप अटैम्प्ट कर सकते हो और COMMENT BOX में लिख सकते हो कि सर हमारा अटैम्प्ट जो है, हमारा स्कोर जो है ये रहा है। तो इससे क्या होगा गाइज कि आप, आपका जो एक कंसेप्ट होगा वो क्लियर होता जाएगा। तो पहले खुद अटैम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, About 50% of earth crust including water on the earth and atmosphere is. तो देखिए 50% हमारा जो अर्थ क्रस्ट है, अर्थ क्रस्ट का हमारे 50%, उसमें हम वाटर को भी इंक्लूड करते हैं और एटमॉस्फेयर को भी इंक्लूड करेंगे, तो वो कितना है, यानी कि ऐसा कौन सा हमारे पास सब्सटेंस है जो 50% अर्थ क्रस्ट को, वाटर को और एटमॉस्फेयर को इंक्लूड करता है। तो देखिए पहला ऑप्शन आपका ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, सिलिकॉन और क्ले। तो इसका राइट आंसर आपके पास क्या जाएगा गाइज, ऑक्सीजन। यानी कि देखिए हमारे पास वाटर में भी होती है ऑक्सीजन, हमारे पास जो अर्थ का क्रस्ट है उस वहाँ पे भी ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, ये dissolved in the form of dissolved oxygen होती है। तो ऑक्सीजन जो होती है 50% हमारे पास अर्थ क्रस्ट में या फिर अर्थ के एटमॉस्फेयर में वाटर में प्रेजेंट होती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, the fourth state of matter is. तो देखिएगा जनरली आपने थ्री स्टेट ऑफ मैटर पढ़े होंगे, सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है गाइज। तो लेकिन यहाँ पे एक फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर भी है। तो देखिए फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर को हम क्या कहते हैं गाइज, यहाँ पे प्लाज्मा, ठीक है गाइज। तो प्लाज्मा जो होता है ये आपके पास एक फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है। और अगर इसकी एग्जांपल अगर आप देखें गाइज, जैसे जो आपके पास फायर है, ठीक है, आग, तो वो आपके पास क्या है गाइज, एक प्लाज्मा की फॉर्म में होती है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, the device use to convert electrical current into direct current is called. तो ऐसी कौन सी डिवाइस है गाइज जो आपकी एसी को डीसी में कन्वर्ट करती है। तो देखिए पहला गाइज यहाँ पे आपके पास है एनोमीटर। तो एनोमीटर आपके पास क्या होती है गाइज, ये विंड स्पीड को मेजर करती है। जो आपके पास विंड होती है, विंड प्रेशर जो होता है उसको मेजर करने के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, एनोमीटर। तो बैटरी आपको पता है गाइज, बैटरी आपके पास जो होती है ये केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। गैल्वेनोमीटर हमने पढ़ लिया। उसके बाद है गाइज यहाँ पे रेक्टिफायर। तो देखिए रेक्टिफायर इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो रेक्टिफायर हमारे पास एक ऐसी डिवाइस है जो हमारे पास एसी को डीसी में कन्वर्ट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, bronze is an alloy of. तो देखिए हमारे पास जो ब्रॉन्ज है वो किसकी अलॉय है, तो वो है गाइज हमारे पास कॉपर एंड टिन। तो कॉपर और टिन के अलॉय को हम क्या कहते हैं गाइज, ब्रॉन्ज कहते हैं। देखिए अलॉय क्या होता है, इसमें जो हमारे पास मिक्सचर्स या एलिमेंट जो होते हैं एक दो से दो ज़्यादा, जो भी हमारे पास मेटालिक का सब्सटेंसेस होते हैं, जब उनका हम मिक्सचर बनाते हैं दो से दो या दो से ज़्यादा, तो जब हमारे पास कोई एक प्रोडक्ट बन के आता है उसको हम क्या बोलते हैं, अलॉय बोलते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, molecules with identical molecular formula but with different structural formula are. तो ऐसे हमारे पास कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होता है बट उनका स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट होता है, तो उनको हम क्या बोलते हैं गाइज, आइसोमर्स। तो आइसोमर्स हमारे पास क्या होते हैं, ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होता है लेकिन स्ट्रक्चरल फार्मूला डिफरेंट होता है। तो आइसोटोप्स आपके पास कौन आ जाते हैं गाइज, आइसोटोप्स वो होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है बट एटॉमिक मास जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो जैसे हमारे पास ऐसे कौन से एलिमेंट्स हैं जिनका एटॉमिक नंबर सेम है बट एटॉमिक मास जो है वो डिफरेंट है। तो जैसे हमारा अगर हाइड्रोजन देखें तो हाइड्रोजन के हमारे पास कितने आइसोटोप्स हैं गाइस, थ्री आइसोटोप्स हैं। जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। तो देखिए गाइस इनका एटॉमिक नंबर वन है, इसका एटॉमिक मास वन, इसका एटॉमिक नंबर वन है, एटॉमिक मास टू, इसका एटॉमिक नंबर वन है, इसका एटॉमिक मास थ्री है। तो ये आपके पास कौन से ये आइसोटोप्स हैं, हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं। तो इनमें आपके पास क्या है, एटॉमिक नंबर तो सेम है बट एटॉमिक मास जो इनका वेरी करता जा रहा है। सो इसी तरह से आपके पास दूसरा जाते हैं आइसोबार। तो देखिए आइसोबार आपके पास वो होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है लेकिन एटॉमिक मास सेम होता है। तो जैसा अगर हम एग्जांपल देखें, हमारे पास पोटेशियम है गाइस, उसके बाद हमारे पास जो है कैल्शियम है। देखिए पोटेशियम का एटॉमिक नंबर आपके पास कितना गाइस नाइनटीन और कैल्शियम का कितना है गाइस ट्वेंटी, लेकिन इनका एटॉमिक मास जो है वो सेम है forty and forty. So this is the difference between isotopes and isobars. So next question करते हैं guys, on way of transfer of heat energy is convection which occurs in. तो देखिए गाइज आपके पास यहाँ पे जो है कन्वेक्शन, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कन्वेक्शन, रेडिएशन एंड कंडक्शन, ये होते क्या हैं। तो यहाँ आपने खुद बताना गाइज कि कन्वेक्शन जो है वो कौन सी एक हीट एनर्जी होती है जो किसी भी हमारे पास एक मीडियम में ट्रांसफ़र होती है, और किसमें ये सॉलिड में अक्कर होती है, लिक्विड में अक्कर होती है, गैसेज में अक्कर होती है, या लिक्विड गैसेज में अक्कर होती है, या तीनों में ही अक्कर होती है। सो देखिए कंडक्शन तो जनरली सी बात है, कंडक्शन जो अक्कर होती है वो हमारे पास जो भी कंडक्टर होते हैं in the form of solid, तो उनमें अक्कर होती है। तो इट मीन्स कन्वेक्शन जो होती है वो हमारे पास लिक्विड्स में भी होती है और गैसेस में भी होती है। एक्चुअली ये क्या होते हैं कि हमारे पास जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, बल्क में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, इनकी मूवमेंट की वजह से जो है हीट एनर्जी ट्रांसफ़र होती है। जैसे हमारे पास ये कंटेनर है, यहाँ पे अगर वाटर हम लेते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले हीट जो होती है यहाँ पे होती है, और यहाँ पे ये क्या होता है, हीट अप हो जाते हैं, और हीट अप होने की वजह से ये क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स ऊपर चले जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे लो प्रेशर होता है, यहाँ पे हाई प्रेशर होता है, और मूवमेंट जो होती है हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होती है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो यहाँ पे हाई प्रेशर होता है वाटर के मॉलिक्यूल्स ये नीचे आ जाते हैं, और यहाँ पे जो हीट अप होते हैं मॉलिक्यूल्स वो ऊपर चले जाते हैं। तो ऊपर वाला जो सरफेस वाला एरिया होता है आपका वाटर हमेशा वहाँ पे वार्म होता है एज़ कंपेयर टू बॉटम, यानी कि टॉप वाला जो आपका पास वाटर सरफेस होती है वो गर्म होती है एज़ कंपेयर टू बॉटम, क्योंकि यहाँ पे जो हीट अप होते हैं मॉलिक्यूल्स वो ऊपर चले जाते हैं, और यहाँ पे हाई प्रेशर से जो दूसरे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो लो प्रेशर की ओर आ जाते हैं, और ऐसा जो है आपके पास प्रोसेस होता है कन्वेक्शन का। तो गैसेस में भी ऐसे ही होता है, क्योंकि गैसेस में भी आपके पास जो होते हैं रैंडम मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो यहाँ पे भी मॉलिक्यूल्स की क्या होती है, मूवमेंट होती है। तो इसका राइट आंसर आपके पास क्या जाएगा guys, C.
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, which from the following is incompressible. तो इनमें से ऐसा कौन सा सब्सटेंस है जो जिसको हम कंप्रेस नहीं कर सकते हैं। तो देखिए सॉलिड्स जो हैं, सॉलिड्स को हम कंप्रेस कर सकते हैं। सपोज करते हैं आपके पास जो सॉलिड जो in the form of rubber है, तो है तो आपके पास गाइस सॉलिड्स, तो ये आपके पास क्या है, इसको हम कंप्रेस कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है गाइस आपके पास लिक्विड्स, तो उसके बाद है गैसेस। और देखिए गाइस गैसेस जो हैं आपकी, इनके मॉलिक्यूल्स भी एक दूसरे से बहुत दूर होते हैं, तो इनको भी हम क्या कर सकते हैं, कंप्रेस कर सकते हैं। बट लिक्विड्स जो है यहाँ पे इसको आप कंप्रेस नहीं कर सकते हैं। कोई भी आप लिक्विड ले लो उसको आप कंप्रेस नहीं कर सकते हो। तो it means इसका राइट आंसर आपके पास क्या जाएगा गाइज, लिक्विड्स आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, the entropy of the universe is. देखिए पहले हम समझते हैं गाइज ये एंट्रोपी क्या होती है। तो एंट्रोपी भी आपके पास क्या होती है, डिसऑर्डर होता है मॉलिक्यूल्स का, यानी कि जो मूवमेंट होती है मॉलिक्यूल्स की वो आपके पास क्या होती है, रैंडम होती है और डिसऑर्डर में होती है। तो देखिए हमारे पास यूनिवर्स जो है, यूनिवर्स में हमारे पास जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, ये हमारा यूनिवर्स हम क्या देखते हैं, ये एक्सपेंडिंग यूनिवर्स है, ठीक है। तो यहाँ पे जो एंट्रोपी रहेगी यूनिवर्स की वो क्या रहेगी, इंक्रीजिंग, क्योंकि यहाँ पे जो रैंडम मूवमेंट हो रही है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रही है, एक्सपेंड कर रहा है। तो इसका राइट आंसर आपके पास क्या जाएगा guys, A option, the entropy of the universe is increasing. Next question करते हैं guys, salty water can be made pure by the method of. तो जो हमारे पास नमकीन पानी होता है, जो सॉल्टी वाटर होता है, उसको हम कैसे प्योर करते हैं, किस मेथड से। तो पहला गाइस फिल्ट्रेशन। तो देखिए फिल्ट्रेशन सिंपल है, जैसे आपके पास जो है चाय वगैरह बनाते हो गाइस, तो उसमें क्या करते हो आप, जो पत्तियां होती हैं उसको आप फ़िल्टर करते हो, तो वो आपके पास फिल्ट्रेशन का प्रोसेस आ जाता है। एवापोरेशन तो सिंपल आपके पास गाइस पता है, जैसे जो सॉल्ट वाटर होते हैं आपके पास, जैसे समुद्र में आपके पास जो सॉल्टी वाटर होता है, तो वहाँ से एवापोरेशन से आपके पास क्या होता है, पानी जो है तो वो एवोपरेट हो जाता है और आपके पास क्या बच जाता है, साल्ट बच जाता है। तो वो प्रोसेस आपके पास एवापोरेशन आ जाता है। उसके बाद गाइज क्रोमेटोग्राफी। तो देखिए क्रोमेटोग्राफी जो है ये भी आपके पास फिल्ट्रेशन का ही काम करता है। तो ये आपके पास एक टेक्निक होती है गाइस जिसमें हम क्या करते हैं, मिक्सचर को सेपरेट करते हैं, यानी कि जो भी आपके पास मिक्सचर होगा, बहुत सारे सब्सटेंसेस होंगे, तो उनको आप सेपरेट करने के लिए कौन सा मेथड यूज़ करते हो गाइस, क्रोमेटोग्राफी यूज़ करते हो। तो जैसे कोई भी आप मिक्सचर होगा, आपने उसको किस में डालना गाइस, वाटर में। ये आपके पास वाटर है और इसमें आपने क्या डाल दिया गाइस, कोई भी मिक्सचर डाल दिया, तो उसको आप कैसे सेपरेट करोगे डिफरेंट मिक्सचर्स को। तो देखिए जो आपके पास यहाँ पे होगा, जब रेस्टिंग पोजीशन में होगा तो वो जो लेयर बाय लेयर जो होगा यहाँ पे वो मिक्सचर जो होगा सेपरेट होता जाएगा। तो जो हैवी सब्सटेंसेस होंगे वो आपके पास नीचे बॉटम में रहेंगे, उसके बाद पर लेयर बाय लेयर जो होंगे, जो भी मिक्सचर होगा वो अपनी वेट और डेंसिटी के मुताबिक जो होगा वो यहाँ पे आ, रहेगा। तो इस इस प्रोसेस से हम क्या करते हैं कि जो भी मिक्सचर होगा, जो भी हमने सेपरेट करना होगा मिक्सचर में से, उसको हम क्रोमेटोग्राफी में जो भी टेक्निक होगी इससे हम सेपरेट कर सकते हैं। लास्ट ऑप्शन है guys distillation, and which is the right answer for this question. So salty water can be made pure by the method of distillation. So next question करते हैं guys, the unit of efficiency is. तो देखिए एफिशिएंसी का यूनिट क्या है, तो एफिशिएंसी समझते हैं, एफिशिएंसी आपके पास क्या है गाइज, एक वर्क है ये भी, यानी कि कितना एफिशिएंटली आप वर्क कर रहे हो तो वो आपकी एफिशिएंसी कहलाती है। तो देखिए वोल्ट तो है नहीं, वाट जो है पावर का यूनिट है, जूल्स एक एनर्जी का यूनिट है, तो एफिशिएंसी में भी हमें क्या लगती है गाइज, एनर्जी है, वर्क है ये भी एक, तो इसका राइट आंसर आपके पास क्या जाएगा गाइज, जूल्स आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, energy can be converted from one form to another but all energy ends up as. देखिए कोई भी एनर्जी है उसको हम one form to another form convert कर सकते हैं। जैसे केमिकल एनर्जी को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, मैकेनिकल एनर्जी को भी हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हम साउंड एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन ये सारी एनर्जी जो होती हैं वो एंड अप कैसे होती हैं, तो वो एज काइनेटिक एनर्जी जो है एंड अप होती हैं। तो काइनेटिक एनर्जी आपके पास क्या होती है गाइज, काइनेटिक एनर्जी जो होती है ये आपके पास मास इंटू वेलोसिटी, कोई भी आपके पास पार्टिकल है मास का तो उसके मास और उसकी वेलोसिटी के स्क्वायर के बराबर होता है, बट उनका हाफ होता है, तो आपके पास काइनेटिक एनर्जी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं guys, the shortest distance between crust to crust is. तो देखिए ये आपके पास एक वेव है क्रस्ट एंड ट्रफ, और ये बोल रहा है कि जो क्रस्ट टू क्रस्ट आपके पास शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है उसको क्या बोलते हैं। तो ये आपके पास क्रस्ट है, ये भी आपके पास क्रस्ट है, ये आपके पास ट्रफ है, ये भी आपके पास ट्रफ है। तो क्रस्ट से क्रस्ट तक जो आपके पास शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है उसको हम क्या बोलते हैं गाइज, तो I hope you all know that is wavelength. तो वेवलेंथ जो होती है ये क्रस्ट टू क्रस्ट आपके पास क्या होता है, एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। फ्रीक्वेंसी मैंने आपको बताया था, एम्पलीट्यूड क्या होता है गाइज, ये डिस्टेंस होता है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, ये आपके पास एम्पलीट्यूड आ जाता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं गाइज, जो स्पीड है सबसे ज़्यादा फास्ट किस मीडियम में होती है, सॉलिड, लिक्विड, गैसेस या वैक्यूम में। तो देखिए हमारे पास जनरली तीन मीडियम होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैसेस, वैक्यूम भी गैसेस में ही आ जाता है। तो इनमें क्या होता है कि जो सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट स्पीड होती है वो हमारे पास किस में होती है गाइस, सॉलिड्स में होती है। तो देखिए सॉलिड्स में आपके पास क्यों होती है, क्योंकि यहाँ पे जो आपके पास मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं। सॉलिड में आपके पास जो होते हैं मॉलिक्यूल्स होते हैं एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं, और जिस वजह से साउंड की जो स्पीड होती है वो बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। बट अगर हम देखें वहीं वाटर में, लिक्विड में अगर हम देखें तो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो थोड़े एक दूसरे से डिस्टेंस में होते हैं, तो जिस वजह से यहाँ पे जो साउंड की स्पीड होती है वो थोड़ी कम हो जाती है। वहीं अगर हम देखें गैसेज में, गैसेज में मॉलिक्यूल्स के बिटवीन जो डिस्टेंस होता है बहुत दूर होता है, तो यहाँ पे जो और कम हो जाती है। तो जैसे आप देख, देखते होंगे गाइस कि जब कोई दूर डिस्टेंट पोजीशन पे कोई एक ऑब्जेक्ट होता है और वहाँ पे वो जो होता है एक्शन आपको दिखता है दूर से कि उसने एक्शन पहले परफॉर्म किया, लेकिन उस एक्शन की साउंड आपको बहुत देर बाद सुनाई देती है। तो आपके पास क्या होता है, एक वैक्यूम होता है और वहाँ पे आपके पास जो साउंड की जो स्पीड होती है वो आपको एक दो तीन सेकेंड बाद ही आपको सुनाई देती है, लेकिन एक्शन आप पहले ही देख लिए होते हैं। तो जो सॉलिड्स होते हैं, सॉलिड्स में ऐसा नहीं होता है, जैसे आपके पास एक्शन होता है वैसे ही आपके पास साउंड भी सुनाई दी जाती है। So last question of the day guys, the unit use to measure humidity is. तो देखिए ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए हमारे पास कौन सा यूनिट है। पहला ऑप्शन है guys barometer, which is use to measure atmospheric pressure, and hydrometer, hydro का मतलब आपके पास वाटर होता है जो वाटर प्रेशर को मेजर करता होगा। हाइग्रोमीटर, सो गाइज हाइग्रो का मतलब ह्यूमिडिटी होती है, so it is a unit which is use to measure humidity. And the last option is galvanometer, you all know it is a unit which is use to measure the magnitude and direction of current. तो होप गाइज आपको ये सेशन जो है अच्छा लगा होगा, आपने एंजॉय किया होगा और सारे क्वेश्चंस को अटैम्प्ट भी किया होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हर एक ने इसमें जितना भी पार्टिसिपेट किया होगा तो एटलीस्ट 18 क्वेश्चंस जो हैं वो मैक्सिमम किसी न किसी ने किए होंगे, और 15 क्वेश्चन जो इसमें एवरेज लेकर चलता हूँ कि 15 क्वेश्चन जो है वो हर एक को आने ही चाहिए थे, तो मैक्सिमम जो है वो 18 भी जा सकता है। तो ये सेशन सबने एंजॉय किया होगा गाइज, और अगर आपको अच्छा लगा है तो COMMENT BOX में अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thanks for watching this, have a nice day ahead.